हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हमारा क्वेश्चन है व्यक्तिगत परामर्श एवं समूह परामर्श में क्या अंतर है, वर्णन कीजिए। तो इस क्वेश्चन का जो है आपको इस वीडियो में जो है मैं आंसर बताने वाला हूँ। तो चलिए अभी जो आंसर है उसको देखते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो है यहाँ पे हेडिंग हो जाएगा, व्यक्तिगत परामर्श और समूह परामर्श में विभिन्न अंतर होते हैं। तो सबसे पहले हम जो है फर्स्ट देखते हैं लक्ष्य। तो इसमें जो है हम देखेंगे व्यक्तिगत परामर्श में कि इसमें एक व्यक्ति और परामर्शदाता के बीच व्यक्तिगत संबंध होता है और लक्ष्य व्यक्ति की व्यक्तिगत विकास और समस्याओं का समाधान होता है। फिर हम इसमें देखेंगे समूह परामर्श। तो इसमें हम देखेंगे, लिखेंगे कि इसमें समूह के सदस्यों के बीच सहयोग और साझेदारी का मुख्य लक्ष्य होता है, जो सामूहिक उत्कृष्टता और सामूहिक सामूहिक समस्याओं का समाधान हो सकता है। फिर इसमें जो है हम नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी इसी में सामग्री और सीमा। तो व्यक्तिगत परामर्श में हम लिखेंगे इसमें व्यक्ति की व्यक्तिगत जीवन से संबंधित सामग्री पर फोकस होता है और यह सीमा व्यक्ति की व्यक्तिगत आवश्यकताओं और लक्ष्यों पर रखा जाता है। फिर इसमें हमारा नेक्स्ट है समूह परामर्श में हम लिखेंगे कि इसमें सामूहिक परिस्थितियों, समस्याओं और लक्ष्यों के साथ संबंधित सामग्री पर केंद्रित होता है और सीमा समूह के अधिकार और उत्कृष्टता की दिशा में होती है। फिर इसमें जो है हमारी नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी संवाद का प्रकार। तो इसमें हम जो है व्यक्तिगत परामर्श में हम लिखेंगे कि इसमें एक से एक संवाद होता है जिसमें व्यक्ति अपनी सोच और भावनाओं को व्यक्त कर सकता है और परामर्शदाता उसे उसे व्यक्तिगत रूप से मार्गदर्शन करता है। फिर जो है हम समूह परामर्श में लिखेंगे कि समूह, इसमें समूह के सदस्यों के बीच समझौता और सामूहिक सहयोग के माध्यम से संवाद होता है, जिससे विभिन्न दृष्टिकोणों से समस्याओं का समाधान हो सकता है। तो दोस्तों ये था इस क्वेश्चन का आंसर। और आप लोगों को बता दूं कि मैंने आप लोगों के लिए जो है एक WhatsApp Group बनाया हुआ है। अगर आप लोगों ने जो है जो हमारा WhatsApp Group है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का जो लिंक है वो दिया हुआ है, तो आप लोग क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो आप जो है इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.